जय श्री कृष्णा दोस्तों, B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं सफलता प्राप्ति के लिए बहुत अच्छा उपाय लेकर आई हूँ, जिसे आप करेंगे तो आपको हर कार्य में सफलता मिलेगी। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हम बहुत मेहनत करते हैं, चाहे ऑफिस हो, चाहे किसी भी जगह पर हम बहुत मेहनत करते हैं, लेकिन हमें सफलता नहीं मिलती। और कई बार तो ऐसा होता है कि बनता बनता कार्य भी रुक जाता है, तब बड़ा ही निराश होते हैं और हमें बहुत गुस्सा भी आता है कि हमने इतनी मेहनत करी और उसका फल हमें नहीं मिला और हमें उस कार्य में सफलता नहीं मिली। तो दोस्तों, आज मैं सफलता प्राप्ति के लिए ही उपाय लेकर आई हूं, जिसे अगर आप करेंगे तो आपके हर कार्य बनते चले जाएंगे। तो फ्रेंड, उसे जानने से पहले प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे मेरी जो भी नई वीडियो होगी उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। तो दोस्तों, आपको करना क्या है, आपके घर में जब भी रोटी बनती है रसोई में, पहली पहली बार जब रसोई बना रहे हैं तो दो रोटी आपको निकालनी है और पहली दोनों रोटियों में घी लगाना है और थोड़ा सा मीठा रखना है। और पहली रोटी गैया के लिए और दूसरी रोटी कुत्ते के लिए निकालनी है। और पक्षियों के लिए आप दाना भी डाल सकती हैं, अगर दाना नहीं तो आप तीसरी रोटी भी बना सकती हैं, पक्षियों को भी आप रोटी डाल सकती हैं। दोस्तों, ये ऐसा उपाय है जो हमारे जीवन में बहुत पहले से हो रहा है, हमारे पुराणों में, ग्रंथों में भी सबसे पहले रोटी गैया के लिए निकाली जाती थी और आखिरी रोटी कुत्ते के लिए। तो उस समय में शायद इसी वजह से ना इतनी परेशानियां भी नहीं होती थी जितनी आजकल हो रही हैं। क्यों? क्योंकि हम जितने मॉडर्न होते जा रहे हैं, अपने रीति रिवाज, अपने सब चीजों को भूलते जा रहे हैं। तो ये छोटा सा उपाय है लेकिन बहुत ही प्रभावशाली है, आप इसको जरूर करें। और इसके साथ आपको सात बुधवार हरा चारा गैया के लिए देना है। और ये जो उपाय है, ये दोनों ही उपाय आपको सोमवार या बुधवार से शुरू करना है। और जो गैया के लिए जो चारा देना है, हरा चारा, वो आपको सात बुधवार करना है। तो ये छोटा सा उपाय है, अगर आप इसे करेंगे तो आपके जीवन में सफलता ही सफलता मिलेगी। जो गैया को रोटी देनी है या हरा चारा देना है, उससे आपके काम में आने वाली रुकावट सब खत्म हो जाएंगी। ये उसी के लिए है। अगर आप गैया को हरा चारा देते हैं सात बुधवार, तो आपके काम में अगर कोई रुकावट आ रही है तो ये उसको दूर करता है। और गैया को रोटी देना और पक्षियों को दाना डालना, तो ये बहुत ही, अगर आप चाहे ना इस उपाय को आप जीवन भर भी कर सकती हैं।
क्योंकि ये बहुत ही पुण्य का काम है और इसे आप करेंगे तो आपके जीवन में सफलता जरूर मिलेगी और आपका हर कार्य बनता चला जाएगा। ये बहुत ही प्रभावशाली उपाय है, इसको जरूर करें और इसको आपको ना बहुत जल्दी इसका प्रभाव भी दिखाई देगा। तो आप इससे इसको उपाय को करें और लाभ प्राप्त करें। और दोस्तों, अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, अपने रिश्तेदारों में भी शेयर करें ताकि उनको भी अगर ऐसी कोई दिक्कत है तो वो भी दूर हो सके। तो ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो के साथ और ऐसे ही अच्छे अच्छे उपायों के साथ मैं आपको दूसरी वीडियो में मिलूंगी। तब तक के लिए नमस्कार और आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।